Hello everyone, अब हम लोग इस tutorial के अंदर एक image gallery बनाएंगे, bootstrap क्या करता है, bootstrap हम लोग के एक basic structure प्रोवाइट करता है, जिससे हम एक बहुत simple लेकिन एक attractive लोग वाली image gallery जो है, वो बना सकते हैं, so हम लोग अब वो एक image gallery बनाना शुरू करते हैं, उस image gallery के लिए मैं सबसे पहले एक class container की class लेंगे, container की class लिए हम लोग और div को इसको end कर दिया, end of container, चीक है, अब मैं इसके अंदर एक div बनाता हूँ, जिसको हम कहेंगे div class row, row की class हम ने इसको दे दी, end of row, चीक है, अब क्या है, मैं इसके अंदर grid बनाना शुरू करते हूँ, div class, मैंने अगर आपको याद हो तो एक चीज़ बताई थी कि हम grid के system में, अगर जो size smaller section को कराएंगे, तो अपने top most maximum तक वो ही apply होगी, तो small, small क्या करते हैं, 4 की हम इसको दे देते हैं, ठीक है, अब क्या नाम है, इसके अंदर, यह means कि जब से call sm 4 है, यानि कि small size से लेके till the large screen size तक एक column के बेट जो है, वो 4 रहेगी, और इसको मैं property assign कराएं, small x, इसको हम दे देते हैं, 6, ठीक हो गया, यानि कि अगर call size extra small होगा, तो वो 6 ले ले, यानि कि इसके भी 6 के equal हो जाए, अब मैं क्या करता हूँ, इसको copy करता हूँ, और इसको paste कर द screen size से avoid करते हैं, उसको हम according to the screen बाद में adjust कर लेंगे, ठीक हो गया, इसके अंदर हम लोग image का tag लगाता है, image source, source हम suppose इसे accessories ना को ले ले लेते हैं, alt tag, accessories, ठीक है, और class image responsive लगाना तो जरूरी है, ठीक हो गया, हमने इसको class लगा दी, और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसको भी, इसी तरह, image, src, browse, और इसको खाल दी, november का दे देते है, alt, हम दे देते है, november dress, ठीक है, class again, img responsive, ठीक हो गया, इसी तरह, हमारी जो तीसरा अक्टिटेव है, इसके अंदर भी हम image डाल देते है, img, src, image, browse किया, अब हम suppose ये kids front, और इसके बाद, alt tag, डालते है, kids, dress, और class, img, responsive, ठीक है, इनको हमने add के, ये हमारी एक row complete होगी, यानिके एक row में हमारे पर सिर्फ तीन images आ रहे है, मैं इसी row को, जो है, इसके content को copy करता हूँ, और इसके बाद नीचे जाता हूँ, दो दफार इसको बना देता हूँ, ठीक है, हम यहाँ पर बस images इसके name change कर देते है, supposed break now, ठीक है, इसको हम नाम लिख देते है, bread, ठीक हो गया, इसके बाद हम यहाँ पर अगला image जो है, इसको लिख देते है, image, unstetched November, इसके अंदर मैं, यहाँ पर इसको, जो है, इसका हम alternative tag देते है, unstetched, ठीक हो गया, class image responsive है, यहाँ पर kids के dress को, हम remove करके, दे देते हैं, यह western November, हम इसको यहाँ पर remove कर देते है, alternate tags को, winters, ठीक है, यह western sorry, हम westerns कर देते हैं, सब्सक्राइब है, सब्सक्राइब है, इसको हम remove कर देते हैं, या same row लगी रहने देते हैं, अब यहाँ पर एक जो चीज है, हम इसको load करते हैं, अब देखते हैं, कि हमारे page का look कैसा आ रहा है, हमारे page पे images, आपके सामने है, कि यहाँ पर कैसे images एक दुसरे के साथ, बड़ कैसे provide करता है, हम उसको explore करते हैं, तो अब हम लोग यहाँ से अपने वापस code editor पर चलते है, code editor में हमारा यहाँ पर code added है, मैं आपको कहा कि bootstrap हम लोगे को by default एक gallery system provide करता है, gallery system किस तरीके से provide करता है, उस तरीके लिए एक class bootstrap हम लोगे provide करता है, जिससे हम कहते है class thumbnail, और य यह चीज़ हमेशा याद रखनी है कि container या जो भी हम बना रहे हैं, grid बना रहे हैं, उस grid में हर row को हम लोगे class thumbnail assign करनी है, तो row के साथ हम class thumbnail add कर देते हैं, अब मैं इस thumbnail को add करता हूँ, तो आप मैं को करके दिखाता हूँ, हम view करते हैं, तो हमारा image कैसा लग रहा है, या हमारा जो है, कैसा चल, हमारी gallery कैसी look दे रही है, आपने देखा कि ये gallery के गिर, एक बारीक सा border सा चल रहा है, बिल्कुल ये बारीक सा border है, मैं zoom in करता हूँ, आपको यह नजर आ रहा है, ये देख रहे हैं आप, कि ये आपको एक border सा नजर आ रहा है, ठीक हो गया, मैं अपने window close कर करते हैं, इसको हम लोगों ने again इस row के साथ attach कर दिया, अब मैं इस page को run करता हूँ, तो हमने run किया, अब आप लोगों के सामने है, कि जो नो, पहले उपर वाला, sorry, ये zoom level फिर से वही है, मैं इसको default पे ले जलता हूँ, अब आप मैं देखा कि इसके दोनों के gear, जो है, एक खास किसम का borders appear हो रहा है, अब जो last रहे गया, सिफ इसके रहे गया हम thumbnail class को दुबारा click करते हैं, copy करते हैं, और हम जो है, इसको इस row के साथ भी attach कर देते हैं, अब मैं दुबारा से इसको page को refresh करता हूँ, page refresh हो रहा है, and internet connectivity slow है, that's why page load होने में time ले रहा है, अब आप आपनो प्रोवाइड करता है, लेकिन अब जाते जाते हम इसका responsive structure देख लेते हैं, क्योंकि हम लोगों ने इसकी set की वी है, कि till small screen यहाँ पर तीनो images एक साथ रहेंगे, जैसे जैसे हमारा small screen size होता जा रहा है, images accordingly adjust हो रहे हैं, लेकिन वो अभी भी एक उसे के साथ हैं, अभी देखा आपने के जैसे मजीद small size पर हम गई, images according to the size छोटे हो गए, लेकिन इनके pixel बराबर हैं, और वो responsive भी है, अब जैसे जैसे मैं small से extra small पर गया, तो यहाँ पर extra small पर एक relative पर या एक वक्त में एक image show हो रहा है, तो हम लोग इसको मजीद show करते हैं, तो यह है responsiveness, लेकिन इसको थ झाल, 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